बड़े आर्थिक सुधारों को अर्थव्यवस्था के लिए करवी दवाई बताने वाले सरकार के बयानों पर चुटकी लेते हुए कॉंग्रे सुपाध्यक्ष राहूल गांधी ने कहा है कि नोडपंदी और GST ने तो अर्थव्यवस्था को ICU में पहुंचा दिया है राहूल गांधी के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से पोस्ट किया गया है डो जेखली नोडपंदी और GST से अर्थव्यवस्था ICU में हैं आप कहते हैं कि आप किसी से कम नहीं मगर आपकी दवा में दम नहीं अपने इस ट्वीट के माध्यम से राहूल ने नोडपंदी और GST जैसे बड़े आर्थिक परिवर्तनों को अच्छा कदम बता रही सरकार और वितमंत्री अरुन जेथली और दवावाली टिपनी के जरिये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी पर निशाना साधा है गौर तलब है कि प्रधानमंत्री मोधी ने नोडपंदी सहित कई मौकों पर अपने भाशनों में विभिन बड़े आर्थिक सुधारों को अर्थ व्यवस्था के लिए करवी दवा बताया है इस से पहले भी राहूल गांधी ने तमिल फिल्म मरसेल में डिजिटल इंडिया और जीस्टी से जुड़े विवाद को लेकर पीम नरेंद्र मोधी पर निशाना साधा था राहूल ने तब पीम मोधी को सलाह दी थी कि वो तमिल असमिता को चोट ना पहुंचाएं राहूल ने अपने ओफिशियल हैंडल से ट्वीट करते हुए लिखा था मोधी जी सिनिमा तमिल भाशा और संस्कृती का आइना है और आप इस गौरफशाली परंपरा पर आघात न करें